हर लड़की की तमन्ना होती है कि वो अपनी शादी में सबसे खुपसूरत न जराए पर कई बार मोटापे और अन्य कारणों की वज़़से यह इक्षा पूरी नहीं हो पाती आज मैं आपको कुछ ऐसे टिप बता रही हूँ जिनसे आप एक अच्छी फिगर के साथ साथ एक अच्छी सेहत भी पा सकती है इसमें सबसे पहली चीज है चेहरे का रखे खयाल अपनी चेहरे की दिख भाल के लिए अपनी ब्यूटीशन से मिलती रहें इस तरह शादी का दिन आने तक आपकी तवचा स्वस्त सुन्दर और आकशित हो जाएगी फेशिल के साथ साथ बोडे स्पा और आयरवेदिक मसाज करवाएं तवचा का खयाल रखने के लिए तवचा को ठीक से साफ करें फिर चेहरे को टोन करें और फिर किसी अच्छे मॉस्चराइजर से मसाज करें इसके साथ साथ आप शादी से कुछ दिन पहले से ही संतुलित आहार लेना शुरू कर दें अपने भोजन में दूद, पनीर, हरी सबजिया, मौसमी फलादी जरूर शामिल करें हर दिन सुबा और शाम के समय थोड़ी देर वयाम करें अपने होटों को चमकदार बनाने के लिए इन पर प्रति दिन लिप बाम या पेट्रॉलियम जली लगाना ना भूले इससे होट नर्म रहेंगे और उनके चमक भी बनी रहेगी बालो में निखार लाने के लिए समय समय पर उनकी मालिश करें बालो में शेंपू के साथ साथ कंडेशनर का पर्योग जरूर करें शरीर में चमक लाने के लिए आप प्रते दिन उप्टन का इस्तमाल कर सकती हैं हर दिन 7-8 घंटे की नीश जरूर लें अच्छी नीन लेने से आपके चहरे पर चमक आएगी। हर दिन थोड़ी देर मेडिटेशन जरूर करें। इससे तनाव दूर रहेगा और चहरे पर चमक बनी रहेगी। दिन भर में कम से कम 3-4 लिटर पानी जरूर पीएं जिससे तवचा में चमक आएगी। कोहनी और एडिय की सफाई पर विशेश ध्यान दे। इन उपायों को करने से आप शादी से पहले पॉफिक बॉड़ी पासकती है। इसी तरह और भी हेल्दी और ब्यूटी टिप्स के लिए सब्सक्राइब करें।